हेलो गाइस, तो आज एक माइंडसेट का एक सेशन करते हैं। जैसे आपको पता है कि राइट, मैं दो टाइप का यूट्यूब वीडियोस करता हूँ। एक है बिजनेस एनालिसिस, जबकि मैं कोई कंपनी या सेक्टर के बारे में बात करता हूँ, उस कंपनी का परफॉर्मेंस क्या है, मैनेजमेंट क्या बोल रहा है, बिजनेस मॉडल कैसा है, राइट। तो और उसका क्या है कि लाइक मतलब आपको एक इंसाइट दे पाओ उसके बारे में, ताकि आप एक डिसीजन ले सकते हो उस कंपनी के बारे में कि उसको लेना है नहीं लेना है, राइट। सो जैसे वो बिजनेस एनालिसिस का पार्ट हो गया, और एक दूसरा है माइंडसेट, क्योंकि क्या होता है ना, हमारे बिहेवियरल बायसेस इतना ज़्यादा हो जाते हैं और कभी कभार हम ईगो पे आ जाते हैं बात, कभी ग्रीड पे आ जाते हैं, कभी ज़्यादा हम डर जाते हैं। और अगर आप देखोगे शेयर बाजार में आज हर चीज़ है, मतलब आइदर आपको कोई डरा रहा है या आपको कोई ललचा रहा है, राइट। तो हमको इन दोनों चीज़ों से ना मतलब एक, एक यूनिफॉर्मिटी लाना पड़ेगा, नहीं तो क्या होता है कि लाइक सोचो, सोचिए ना, जब अगर कोविड का टाइम आया था, ठीक है, तो जैसे बहुत लोगों ने क्या किया, डर के ही अपने सारे स्टॉक बेच दिया, देखा ही कि नहीं उसका धंधे का क्या चल रहा है, क्या वो धंधा टिकेगा कि नहीं टिकेगा, राइट। और कभी कभार तो उल्टा हो जाता है, लाइक फॉर एग्जाम्पल जब जोमेटो का आईपीओ आया था तो सबको लगा था कि पैसा बनेगा, और जब, जब जिस शेयर के पीछे सबको लगता है ना कि वो पैसा बनाएगा, तब भी वो शेयर जाके सबका पैसा गंवाता है। सो बिहेवियरल बायसेस बहुत सारे हैं, तो मैं आज बिहेवियरल बायसेस का बात नहीं करूंगा, मुझे कुछ छोटे-छोटे चीज़ों पर डिस्कस करनी है। तो एक चीज़ जो है ना, जो मुझे बार-बार लोग पूछते हैं, इवन मैंने भी अपने जर्नी में मार्केट में देखा है कि लाइक क्या पोर्टफोलियो चर्निंग अच्छा चीज़ है ही नहीं। पोर्टफोलियो चर्निंग का क्या मतलब कि लेट्स से फॉर एग्जांपल आपने साल के शुरू में दस स्टॉक लिए, क्या पता साल के एंड में आपके पास उस दस में से छह स्टॉक ना हो, आपका कुछ और चार स्टॉक ऐड हो गए, ये छह स्टॉक निकल गए। Is it a good thing और a bad thing? I tell you, हमारे फंड मैनेजमेंट इंडस्ट्री से बात करोगे ना तो बोलेंगे बहुत बुरा चीज है, ठीक है। उनको लगता है कि लाइक अगर आपने कोई स्टॉक लिया और फिर उसको बेचा तो ये बुरी बात है, ठीक है। फिर वो आपको ये बोलेंगे कि शायद आपका बाइंग रैशनल गलत था, इसलिए तो आपने उसको जल्दी बेच दिया, करेक्ट। मेरा एक दूसरा पर्सपेक्टिव है इस पे, ठीक है, क्योंकि पॉइंट ये है कि सोचिए आप जब एक कंपनी को खरीद रहे हो, ठीक है, उस टाइम पे से ये कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था, ठीक है। एक एग्जांपल लेते हैं ना, एक कंपनी के एग्जांपल लेते हैं तो मतलब सेंस बनेगा। तो सोचिए अगर आपने बंधन बैंक लिया होता जब वो आईपीओ आया था, तब उसका एसेट क्वालिटी बहुत तगड़ा था, राइट। अब Chandrashekhar Ghosh is such a great manager, right. तो अब बंधन बैंक का आईपीओ आ गया। Bandhan bank by the way, पहले बंधन एक एनबीएफसी हुआ करता था, फिर एक बैंक बना। वो स्टॉक आईपीओ के बाद सात सौ रुपए में था, सेवन हंड्रेड रुपीज, ठीक है। फिर धीरे धीरे करके बंधन बैंक में एक के बाद एक, एक के बाद एक प्रॉब्लम्स आने लग गया, और फिर तो कोविड आ गया, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, बैंक ने कभी अपना प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाए, बढ़ा ही नहीं पाया, and they had to like do a lot of provision, they had to like you know like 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 you know अपना बुक को, मतलब अपना जो एसेट बुक होता है उसमें बहुत सारे प्रोविजन करना पड़ा। क्यों? बिकॉज अपने बुक का एक बड़ा पार्ट उनका बैड लोन्स, बैड लोन्स में कन्वर्ट हो गया, उनको पैसा वापस नहीं मिल रहा था अपने बोरोवर्स के साथ। तो ये स्टॉक गिर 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 के आज अगर देखोगे दो सौ ढाई सौ के आसपास है। अब सोचिए अगर आप लेट्स से फॉर एग्जांपल ये चर्निंग वाला मेंटालिटी में थे ही नहीं कि लाइक नहीं मैंने उस टाइम पे बंधन बैंक लिया, देखो उस टाइम पे बंधन बैंक लेना वाज नॉट अ प्रॉब्लम क्योंकि बंधन बैंक में सब कुछ सही चल रहा था। लेकिन जब आपको समझ में आने लग गया था कि बंधन बैंक का एसेट क्वालिटी इज डिटीरियोरेटिंग, जब बंधन बैंक का से स्ट्रेस्ड एसेट बढ़ रहा है, ठीक है, सो उस टाइम पे आप उसको पकड़ के किस क्यों रखे, just to satisfy your ego कि आपने उसको एक टाइम में लिया था तो आपने उसको बाद में बेचा। क्योंकि देखिए दुनिया बदलती रहती है, ठीक है, कोई भी चीज ना, कोई भी स्टॉक आज, आज आप ले रहे हो वो आज की इंफॉर्मेशन पे आप ले रहे हो, आज अगर अच्छा है तो, लेकिन कोई अच्छा कंपनी फ्यूचर में जाके अगर उसका अर्निंग्स ग्रोथ नहीं आ रहा है, अगर उसका फंडामेंटल्स बुरा हो गया, लेट्स से अगर उसका इनकम स्टेटमेंट बुरा होता गया ना, तो उसका बैलेंस शीट भी तो बुरा ही होगा, है ना। अगर अर्निंग्स नहीं बढ़ता है, लेट्स से डेट ज्यादा लेते जा रहे हैं, तो बैलेंस शीट भी बुरा होगा, कैश फ्लो भी अफेक्ट करेगा। तो उस टाइम पे अब क्यों अपने ईगो लेके बैठे और ये बोल रहे हो कि लाइक नहीं मैं तो चर्न नहीं करता हूँ अपने स्टॉक्स को, और जबकि आप अपने क्लाइंट्स का पैसे गंवा रहे हो, अपने खुद का पैसा गंवा रहे हो, ठीक है, कोई स्टॉक 700 से 200 में आ गया, आप उसको लेके बैठे हो। तो इस तरह का इन्वेस्टिंग को लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग नहीं बोलते हैं, इस तरह के इन्वेस्टिंग को बोलते हैं होप बेस्ड इन्वेस्टिंग। मतलब मेरे पास और कुछ है ही नहीं उम्मीद के सिवा, ठीक है, अब उम्मीद ही मुझे मतलब बचा के रखा है और उम्मीद ही मुझे ढाई सौ रुपए से सात सौ रुपए तक लेके जाएगा, तो ये बनता है प्रॉब्लम। तो मेरा सोल्यूशन क्या है, मैं ये बोल रहा हूँ कि चर्न करो, एब्सोल्युटली चर्न करो, ठीक है। जो आपको बोलता है ना कि वो चर्न मत करो, उसके पास और कोई आइडिया होता नहीं है, उसके पास पता है कि लाइक वही चार पांच स्टॉक्स लो, ठीक है, मतलब जो भी उसको थोड़ा बहुत आता है उसके बाहर उसका कोई एरिया ऑफ कॉम्पिटेंस है नहीं। तो अगर वो स्टॉक गिर जाता है तो जो आपको ये बोल रहा है ना चर्न मत करो, उसको पता ही नहीं है कि खरीदना क्या है, ठीक है। लेकिन आपका लेट से फॉर एग्जांपल एक मेंटल फ्रेमवर्क हो जिससे you can analyse business across sectors, of course दो सेक्टर्स जो जिसके से फॉर एग्जांपल आपका नॉलेज है, आपका इंटरेस्ट है, सब जानना नहीं है, ठीक है, लेकिन जो भी आपको आता है, सो आप सारे कंपनीज को अगर ट्रैक करोगे तो यू वुड ऑलवेज नो कि आपका पैसा सही जगह में है कि नहीं। बिकॉज आज देखिए सिंपल सी पॉइंट है, ये लॉजिक कोई बात नहीं करता है। हम जब एक स्टॉक खरीदते हैं तो हमको लगता है कि लाइक हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, मतलब हम कंपनी को ऑटोमेटिकली दिमाग के अंदर चांस दे देते हैं कि लाइक मेरा पैसा तुम्हारे साथ ही रहेगा कि तुम कुछ भी करो आगे, ठीक है। अब क्या होता है कि अगर कंपनी बुरा किया लेट्स से बंधन बैंक की तरह, तो आपका पैसा डूबा ना, ठीक है। लेकिन हमको उल्टा सोचनी चाहिए, हमको ये सोचनी चाहिए कि क्या वो कंपनी हमारे फ्यूचर में हमारा पैसा डिजर्व करता है कि नहीं। तो से फॉर एग्जाम्पल अब दूसरा एक एग्जाम्पल लीजिए, लेट्स से बजाज फाइनेंस का अगर आप एग्जाम्पल लोगे, लेट्स से आपने उसको 2012, 13, 14 में लिया था, उसके बाद आप देखते गए कि बजाज फाइनेंस 40% से ग्रो करता गया एयूएम, प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ है, एसेट क्वालिटी उसके एकदम बेस्ट इन इंडस्ट्री है, राजीव जैन सही से काम कर रहा है और स्टॉक और, और कंपनी और बेटर होते जा रहा है। तो वहां पे that company एक्चुअली डिजर्व करता है आपका कैपिटल आफ्टर एवरी क्वार्टर तो आप और पैसे डाले जाते और स्टॉक को ऊपर खरीदते जाते राइट तो ऐसे बड़ा पैसा बनता है। ऐसा नहीं कि लेकर आप बंधन बैंक को ले लिया, आज गिर गया, चार पाँच साल से आप रो रहे हो और आपको लगता है कि लाइक आगे जाके कुछ ना कुछ तो हो जाएगा। तो इसको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग नहीं बोलते हैं। और इस तरीके से आप देखोगे ना सो Churning का बात कहाँ आता है? मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि किसी का कंपनी का स्टॉक बढ़ गया तो उसको बेच दो। लेकिन ये प्लीज़ देखो कि अगर कोई कंपनी में अगर आपने लेट से एक लाख रुपए भी डाले हो आगे जाके उसका अगर परफॉर्मेंस बेटर हुआ, तब वो आपसे आपका अगला एक और लाख रुपए डिजर्व करता है। समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? तो धीरे धीरे करके आप देखोगे कि लाइक कंपनी का परफॉर्मेंस से आप उसको इवेल्युएट करोगे। मतलब क्या? जो कंपनी आगे जाके और बेटर होगा, उसमें आप और ज़्यादा पैसे डालोगे। और जो कंपनी आगे जाके कुछ कर नहीं रहा है, कोई ग्रोथ नहीं है मतलब मार्केट शेयर गवा रहे वो आपका कैपिटल डिजर्व नहीं करता है। सो पहले दिन में ये माइंडसेट लेके प्लीज़ मत आइए कि मैं तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूँ। इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये हो गया कि आप कोई चोरों चक्करों को भी पैसा देके बोल रहे हो, मैं तो लॉन्ग टर्म हूँ। ऐसा नहीं होता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही सीख है कि Churn करना सीखो। Churn का मतलब ये नहीं है कि कोई भी स्टॉक को किसी भी मोमेंट पे वो 20 परसेंट बढ़ गया तो बेच दो। अच्छा ये सिचुएशन अगर है कि लेट्स से कंपनी का परफॉर्मेंस बेटर होते जा रहा है, लेकिन लेट्स से मार्केट में कोई प्रॉब्लम आया, लेट्स से ये रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से, कोविड के वजह से वो स्टॉक तीस परसेंट गिर गया, तब आप स्टॉक मत बेचो, ठीक है। उस टाइम पे आप ऐड कर सकते हो या फिर जैसे हो वैसे ही चिल मारो, ठीक है। मतलब मैं क्या बोलने का कोशिश कर रहा हूँ कि company must deserve your money, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज़ मेजोरिटी लोग ये उल्टा सोचते हैं। तो अगर कंपनी डिजर्व योर मनी का क्या मतलब, लेट्स से कंपनी का प्रॉफिट्स बढ़ते जा रहा है, वो अपना मार्केट शेयर बढ़ा रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ा रहा है, उसका ऑपरेटिंग लेवरेज आ गया, ठीक है, मतलब पैट का ग्रोथ सेल्स का ग्रोथ से ज्यादा है, ठीक है। उसका लेट्स से सेक्टर में अगर आप पीयर टू पीयर एनालिसिस करोगे तो देखोगे कि उसका मार्जिन सबसे हायर है देन द कॉम्पिटिटर, ठीक है। फिर आप देखोगे कस्टमर्स खुश है, एम्प्लॉयज खुश है, मतलब क्या कुछ अच्छा चल रहा है वहाँ पे। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखोगे 2015-16 के बाद जब डीमार्ट का आईपीओ आया था, उसका स्टॉक एकदम भागा, डेढ़ सौ दो सौ रुपए से लेके एकदम 5000 तक गया। तो ये जो पूरा जर्नी था ना, यहीं पे पैसा बनता है। बिकॉज इस जर्नी में आपको क्या लगता है एक शेयर ऐसे ही 5000 में चला जाता है? नहीं, बिकॉज पूरे टाइम में डीमार्ट 25-30 परसेंट से ग्रो करता गया, ठीक है, और उसका शेयर ऊपर जाता गया। तो अगर आप लेट से डीमार्ट में पहले से इन्वेस्टेड थे, तो आगे जाके अगर डीमार्ट ने और बेटर किया और लेट से कोई और स्टॉक जो अच्छा नहीं कर रहा है, भाई उसको बेचो और डीमार्ट में आओ। गॉट इट? सो पॉइंट यही है, आज आपको ये देखना है कि आपके सामने आज जो मतलब अवेलेबल ऑप्शन है उसमें से सबसे सही कंपनी, ग्रोथ कंपनी कौन सी है, तो उस कंपनी में घुसो ना और उस कंपनी से निकलो। तो इसको ही मैं Churning बोल रहा हूं, समझ रहे हो आप? सो Churning का मतलब ये नहीं है कि लाइक कोई ट्रेडिंग करके आप निकल गए, कि लाइक यार चलो ये प्रॉफिट में है तो निकल निकलो भाई, बीस परसेंट निकल गया तो चलो थोड़ा उसको निकल के पिज्जा खा के आते हैं। इसे ऐसा Churning का बात नहीं कर रहा हूं मैं, ये बोल रहा हूं कि वो business has to deserve your capital. So ये बहुत ही एक क्रिटिकल चीज है कि लेट्स से फॉर एग्जांपल कि आज लोग मतलब एक लूजर्स लेके क्यों बैठते हैं पोर्टफोलियो में? तो मतलब क्या, लेट से आपका कोई एक कंपनी अच्छा कर भी रहा है, हर क्वार्टर पे क्वार्टर पे अच्छा कर रहा है। कुछ रिसेंट एग्जांपल्स दे दूं आपको, आप मिसेस बेक्टर स्पेशलिटी फूड्स का स्टॉक देखिए, आप वरुण बेवरेजेस को देखिए, आप पॉलीकैब इंडिया को देखिए, आप आदित्य विजन को देखिए। अब ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन ये सारे कंपनीज ना सारे कंजम्पशन बेस्ड कंपनीज है जिनका आप देखोगे there is an earnings momentum. तो इसलिए इन सारे स्टॉक्स का पिछले एक दो तीन साल में देखोगे ना, ये ऑल टाइम हाई के आसपास है। तो मार्केट में भी यही है ना कि लाइक जो अच्छा बेटर करेगा उसके पीछे पैसा भागेगा, और जिसके पीछे डिमांड बेसी ज्यादा होगा ऑफ कोर्स उसका स्टॉक ऊपर जाएगा। इसमें बुरी बात क्या है? अब दूसरे साइड में और भी आपको तीन चार एग्जांपल दे रहा हूं। आप ऐसे बिजनेसेस को लेको जैसे अमृतांजन को ले लो, ठीक है, जिसका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पचास परसेंट गिर गया। आप रिलैक्सो फुटवेयर के ले लो, अगेन फिफ्टी परसेंट गिर गया। फिर उसके बाद आप बंधन बैंक जिसका मैंने एग्जाम्पल लिया उसका ले लो। तो ये सारे कंपनीज में आप देखोगे इनका स्टॉक 50-60 परसेंट टॉप से गिरा हुआ है। क्यों गिरा हुआ है? बिकॉज इन सारे कंपनीज ने परफॉर्म नहीं किया। तो बाजार के अनुसार आप चलना सीखिए। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि रिलैक्सो बेच के पॉलीकैब खरीदिए, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, but all I am trying to tell you के लाइक अगर लेट से आपके पोर्टफोलियो में दस बारह स्टॉक्स होता, से अगर मेरे पोर्टफोलियो में दस बारह स्टॉक्स ऐसे तीन साल पहले हुआ होता, तो आज मैं क्या करता, मैं जब देखता रिलैक्सो बुरा कर रहा है और लेट से उस दूसरी तरफ लेट से फॉर एग्जाम्पल मैं देखता वरुण बेवरेजेस बेटर कर रहा है, तो मैं रिलैक्सो बेचूं और वरुण में जाऊं। गॉट इट? तो ये Churning हमेशा चलनी चाहिए पोर्टफोलियो में, नहीं तो क्या होगा, आपका रिलैक्सो वाला पैसा तो पूरा अटक जाता ना, और वो फिफ्टी परसेंट नीचे आ जाता। तो क्या होगा, वरुण वाला पार्ट ऑफ द पोर्टफोलियो अगर बढ़ता भी, लेकिन नेट नेट बेसिस पे आपको कुछ नहीं मिलता ना portfolio level. Considering the fact I am thinking, अगर आपने दस परसेंट करके दस स्टॉक में रखा तो पांच स्टॉक पचास परसेंट गिर गया, और लेट्स से यहाँ पे पांच स्टॉक अगर मल्टी बैगर भी बन गया, मतलब लेट्स से अगर डबल भी हो जाता है, तब भी आप देखोगे ना आपको पोर्टफोलियो में फायदा नहीं हुआ उतना, राइट? ऐसे भी लोग मैंने देखा है कि लाइक सारे जो स्टॉक्स ऊपर जाते हैं उनको बेच देते हैं, और जो लाल होके पड़ा है ना, मतलब से बंधन बैंक और रिलैक्सो और बाटा में अच्छा फोकस कर रहा है, वरुण बेवरेजेस को छोड़ के, बेक्टर को छोड़ के, लेट्स से आज एचडीएफसी को छोड़ के, तो वहां पे घुस गया। क्योंकि लोगों को ना इंडियंस का एक माइंडसेट है कि लाइक सस्ता खरीदना है। अब मेरा पॉइंट है कि लाइक पहले ये पूछो कि सस्ता क्यों मिल रहा है वो, राइट? मतलब आज येस बैंक का स्टॉक पंद्रह रुपए, दस रुपए, पांच रुपए में क्यों है, और क्यों बजाज फाइनेंस का स्टॉक सात हजार में है, क्यों कोटक बैंक का स्टॉक दो हजार में है, ये भी तो पूछो ना। क्योंकि मार्केट आपको ना इतने सालों के बाद मार्केट आपको झूठ क्यों बोलेगा? कभी आपने देखे हो एक बहुत बढ़िया कंपनी ग्रो कर रहा है, एस्टैब्लिश मैनेजमेंट है, स्टॉक तीन रुपए का नहीं होता है। क्योंकि जब तक वो स्टॉक तीन रुपए का, जब भी कोई अच्छा न्यूज आता है ना कि उसके रिजल्ट्स के बारे में, परफॉर्मेंस के बारे में, लोग पागल की तरह स्टॉक को खरीद लेता है और वो अपर सर्किट खा जाता है। सो, मेरा ये बोलने का यही कहना है कि आराम से Churn करो, क्योंकि जो कंपनीज परफॉर्म नहीं कर रहे हैं ना, वो आगे जाके परफॉर्म करेगा तो फिर आपको उसको स्टॉक का वापस ले लो ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल रिलैक्सो, आगे जाके रिलैक्सो, मैं तो रिलैक्सो को ट्रैक करता हूं, लेकिन आगे जाके रिलैक्सो का अगर वॉल्यूम ग्रोथ वापस आ गया, ठीक है, आज देखो रूरल इकोनॉमी में बहुत बुरा हालत है, ठीक है, प्लस उसके साथ अगर आप देखोगे रिलैक्सो का मतलब बहुत चीजों में प्रॉब्लम है, ठीक है, कमोडिटी इन्फ्लेशन से सफर कर रहा है, डिमांड से सफर कर रहा है, प्राइसिंग पावर है, सॉरी प्राइसिंग पावर भी गवा दिया है, लेकिन कल अगर ये वापस आएगा तो क्या पता मैं ये स्टॉक को ले लूं।
राइट। लेकिन आज मैं इसको नहीं लूंगा बिकॉज ये बुरा परफॉर्मेंस है। मैं इसको लेके पचास टका का नुकसान करके मैं ये नहीं बोलूंगा कि भाई मुझे और नीचे लेना है because I am a long term investor. इसी वजह से people spend most of their days in the market holding on to losers, ठीक है। हमें चाहिए विनर्स, हमें ऐसे स्टॉक चाहिए जो से फॉर एग्जांपल हमारे लिए पैसे बनाए, राइट। और कौन स्टॉक, कौन सा स्टॉक पैसे बनाएगा? वही स्टॉक बनाएगा जिसका अंडरलाइंग कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, राइट। और इसमें हमें कोई मतलब I will tell you one thing, आपका कैपिटल लिमिटेड है, राइट, आपका तो अनलिमिटेड कैपिटल है नहीं ना, आप आरबीआई हो कि आप नोट छाप सकते हो। तो लिमिटेड कैपिटल हर सब समय all the time must be deployed behind performance, ठीक है। और ये आपके लिए और भी इंपॉर्टेंट है अगर आप एक छोटे रिटेल इन्वेस्टर हो, ठीक है। अगर आप दो चार करोड़ लेके बैठे हो, पांच करोड़ लेके बैठे हो, तब आप निफ्टी खरीद लो। But all I am trying to say इसके लाइक जितने छोटे कैपिटल है उतना ज्यादा Churn करो, बिकॉज आज का कोई परफॉर्मिंग कंपनी कल परफॉर्म करना बंद कर देगा, कल का कोई नॉन परफॉर्मिंग कंपनी परसों परफॉर्म करना चालू करेगा। तो आपको हमेशा से ना कंपनीज को ट्रैक करनी है और अपने पैसे को ना इधर उधर करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने इधर उधर करना बंद कर दिया तो आप बहुत पैसे बनाओगे एक ही सिचुएशन में कि आपने जब बिना सोचे से, मतलब जहां पे पैसा डाले थे सिर्फ वही कंपनीज अच्छा करे फ्यूचर में और कोई अच्छा नहीं करे, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है? तो ये सब चीजें सोचिए ना कि आज हमारे मार्केट में छह सात आठ हजार कंपनीज है, तो what is the probability that आपने जो आज सिलेक्ट किया, चलो मान लेते हैं कि वो सबसे अच्छा रिजल्ट ही करने वाले कंपनीज है, लेकिन वो आज का डेटा है, कल कुछ भी हो सकता है, राइट। आप देखिए ना इंश्योरेंस सेक्टर का हालत देखो, राइट। तीन साल चार साल पहले सबको लगता था एचडीएफसी लाइफ ले लो लाइफ बन जाएगा, चार साल से स्टॉक ने कोई रिटर्न नहीं दिया है। फिर इंश्योरेंस के खिलाफ मतलब इट्स अगेंस्ट द सेक्टर एक पॉलिसी भी आ गया, ठीक है, मतलब I am talking about the government policy in the budget, budget. So point क्या है, पॉइंट एंड क्या हुआ उसमें एचडीएफसी लाइफ में लोग अटक चुके हैं, रिलैक्सो में अटक चुके हैं, बंधन बैंक में अटक चुके हैं। बट अगर आप को पता है कि और कोई धंधा अच्छा कर रहा है तो why are you getting stuck here, right. इससे थोड़ा बहुत लॉस लेके निकलो और वहां जाओ, बिकॉज आपका जो छोटा कैपिटल है ना, अगर आप यहाँ पे अटके और लेट्स से आपने पांच साल यू आर स्टक, देन आप क्या करोगे? आपका तो गया ना, आपका तो थर्टीज निकल गया पूरा। काहे का कंपाउंडिंग? कंपाउंडिंग का कॉन्सेप्ट ये नहीं है, जैसे मैं बोल रहा हूं कि company has to deserve your capital, तो कंपाउंडिंग का कॉन्सेप्ट वही है। लेट्स से बजाज फाइनेंस हाइंडसाइट में देख के कोई फंड मैनेजर आपको आके बोलेगा देखो लॉन्ग टर्म होल्ड किया तो कितना पैसा बनाया, वो लॉन्ग टर्म के वजह से नहीं, जो बंदे ने बजाज फाइनेंस को ट्रैक किया और सिर्फ ये फंडामेंटल से आगे गया कि जो परफॉर्मेंस अच्छा करेगा, बजाज केप्ट ऑन परफॉर्मिंग, तो मैं I will keep on investing, correct, और मैं स्टॉक को ऊपर लेता रहूंगा ना, ठीक है। 52 वीक लो में कोई स्टॉक है, मतलब वो स्टॉक ही, स्टॉक भी तुमको बता रहे कंपनी खत्म है, ठीक है, खत्म मतलब लाइक कंपनी में प्रॉब्लम्स चल रहे। तो आज आप ऐसे देखो ना कि लाइक बजाज फाइनेंस को ऐसे पकड़ के रखे तो सोचिए ना, बजाज फाइनेंस के टाइम लाखों एनबीएफसी और, और बैंक्स थे, बाकी का क्या हुआ, राइट। दो चार चाहिए है तो आप आज हाइंडसेट में आके ये बायस में मत जाइए कि लाइक देखो देखो बजाज फाइनेंस के तरह सिर्फ 10 साल पकड़े तो 10 साल पकड़ोगे तो पैसा बन जाएगा, कुछ नहीं होता है 10 साल में। येस बैंक का हालत देख लो, ठीक है, बंधन बैंक तो हमने मतलब डिस्कशन तो किया। सो, ये सारे कंपनीज को आपको ट्रैक करनी है। तो अगर एक कंपनी को अगर आप ट्रैक करते हो, जैसे बिजनेस एनालिसिस में मैं क्यों छोटे छोटे वीडियोस निकालता हूं, बिकॉज मेरा पॉइंट यही है कि लाइक छोटे चीजों से ही, मतलब अगर आपको जल्दी इंसाइट मिल जाता है ना, क्योंकि मार्केट बहुत जल्दी रिएक्ट करता है। आप तीन महीने लेके रिसर्च करके क्या कर लोगे, है ना? तीन महीने मार्केट थोड़ी बोलेगा कि लाइक अरे हाँ मिस्टर RAJARSHI तो अभी रिसर्च कर रहा है तो उसको रिसर्च खत्म करने तो फिर मैं स्टॉक को ऊपर या नीचे लेके जाऊं, ऐसा नहीं होता है। आपको क्विक क्विकली सोचना पड़ेगा, राइट? और क्या देखनी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको इनसाइट्स पे फोकस करना पड़ेगा, ठीक है। So on this note, on this note हमने ये सीखा कि a company must deserve your capital and second don't stick to losers, ठीक है। अगर आप देख रहे हो कि कोई कंपनी है जो मतलब बुरे कर रहा था लेकिन मैनेजमेंट में कमेंट्री में, मैं एक कंपनी के एग्जांपल दे सकता हूं, कैरिसिल लिमिटेड, ठीक है। तो उसका जो, अ, सीईओ है, आप उसका अगर देखोगे क्यू थ्री में बहुत ही बुरा रिजल्ट किया, पैट वैट गिर गया, स्टॉक भी गिर गया, आठ सौ रुपए नौ सौ रुपए से चार सौ साढ़े चार सौ में आ गया था। लेकिन अब देखोगे ना उसने कॉन कॉल में ये बोला कि क्यू फोर का रिजल्ट अच्छा माना है, बिकॉज वो ना, अ, ये आपका ये जो क्वार्ट्स का किचन सिंक होता है ये बेचता है, ठीक है, क्वार्ट्स का किचन सिंक यूरोप यूएस में बेचता है, और आप सबको तो पता है कि यूरोप में क्या चल रहा है। लेकिन अभी क्या हो रहा है ना, उसके वजह से जब उनका सिंक का वॉल्यूम घटा पिछले दो क्वार्टर से तो रिजल्ट बुरा आया, लेकिन अभी उन्होंने क्या बोला कि अभी अगले क्वार्टर में ना, मतलब अभी का सिचुएशन जो वो बता रहा था कॉन कॉल में कि अभी उनको ज्यादा से ज्यादा ऑर्डर मिल रहा है, अभी ज्यादा से ज्यादा एग्जीबिशन में जाके देख रहे हैं कि जो क्लाइंट्स है उनका they are becoming more and more bullish. And he even said this on the call कि क्यू फोर का, क्यू फोर का जो वॉल्यूम का डेटा आएगा वो क्यू थ्री से कतई ज्यादा आएगा, right, when it comes to selling quartz का किचन सिंक। सो ये सब चीजों से अब देखो, अब मार्केट आगे का देखता है तो अब देखोगे ना ये कॉन कॉल के बाद से स्टॉक चार सौ, साढ़े चार सौ से साढ़े पांच सौ में के आसपास चला गया है। मतलब क्या, मार्केट हमेशा डिस्काउंट करता है फ्यूचर प्राइसेस को, ठीक है। तो यहां पे मैं यही बोलने का कोशिश कर रहा हूं कि प्रैक्टिकली सोचिए, प्रैक्टिकली देखिए कि अगर कोई कंपनी बुरा है लेकिन अच्छा बोल रहा है करेगा, ठीक है, और मैनेजमेंट कॉन्फिडेंट है, तब जाके उसमें फिर भी आप पैसा डाल सकते हो for a better Q four. Again कोई रिकमेंडेशन नहीं है कैरिसिल का, जस्ट मैं एग्जांपल के तौर में। लेकिन फॉर एग्जांपल आज अगर आप देखोगे कोई कंपनी जिसने बुरा रिजल्ट किया और मैनेजमेंट कुछ बोल ही नहीं पा रहा है, ठीक है, बोल रहा है ये प्रॉब्लम वो प्रॉब्लम बोल के कॉल खत्म कर दिया, फिर कॉल लेता भी नहीं है, ठीक है, तो वैसे कंपनी में आपको कैसे पता होगा कितना क्वार्टर लगेगा, राइट। तो आइदर अगर आपको थोड़ा सा साइंस चाहिए, साइन का मतलब है जैसे मैंने कैरिसिल वाला बोला, वो साइन था वो मैनेजमेंट का, वो चिराग पारेख है बंदा, तो चिराग पारेख का जो कॉल था तो उसमें उन्होंने जैसे बोला कि हाँ आगे जाके वॉल्यूम बढ़ेगा, ठीक है, तो वहां पे you can take a depress stock, ठीक है। और लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर आपका गिरा भी हो तो यू कैन वेट और probably you can add more at that level, but just don't add a stock because you are long term investor, stock गिरा हुआ है जैसे ही आप ले रहे हो बंधन बैंक के एग्जाम्पल की तरह बोल रहे हो, बंधन बैंक में भी सेम चीज है, कल आके अच्छा बेटर परफॉर्म करेगा तो मैं एक अच्छा वीडियो बनाऊंगा, उसके एनालिसिस करके बोलूंगा कि हाँ मैं ले रहा हूं बंधन बैंक का स्टॉक, लेकिन आज नहीं। गॉट इट? तो इस तरह से आप सोचिए। आपको कोई और क्वेश्चन हुआ तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए या आप मुझे लिंक्डइन में या ट्विटर में बोलिए, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपके पोर्टफोलियो में वापस जाके देखिए कि ऐसे कौन से कंपनीज जो, जो आपको पकड़ के बैठे हो in the concept of long term holding, क्योंकि लॉन्ग टर्म होल्डिंग एक मिथ है, ठीक है। लॉन्ग टर्म होल्डिंग का कोई कॉन्सेप्ट है ही नहीं। मैं, मैंने एक चीज बाजार में देखा है कि जितने इग्नोरेंट लोग हैं उतना ज्यादा लॉन्ग टर्म का बात करता है, ठीक है, बिकॉज उनको तो कोई आइडिया नहीं है ना। स्टॉक उनका गिर गया, क्लाइंट्स आके ठोक रहे हैं उनको, अब वो क्लाइंट को क्या बोलेगा? यही बोलेगा ना भाई दस साल रख लो पैसा बन जाएगा, और वहां से स्टॉक आधा होता है तब बोलता है बीस साल रख लो पैसा बन जाएगा, बिकॉज उसके पास कुछ है ही नहीं बोलने का, राइट ना उसके पास कोई मौका है। तो ये सब चक्करों में मत पड़िए, आपके खुद के पैसे तो खुद के पास रख के रेस्पॉन्सिबली उसको देखिए कि अगर परफॉर्मेंस बुरा है तो आप वहां से निकलिए और कोई परफॉर्मिंग बिजनेस पे जाइए। So churning at the end of the video, चलो बीस मिनट तो हो गया, तो एंड में मैं यही बोल रहा हूं कि लाइक चर्न करते रहो, हमेशा चर्न करते रहो, और जो बुरा कर रहा है ना उसका गला काटो, और जो अच्छा कर रहा है उसमें और भरो, राइट, और उसको ट्रैक करो, क्योंकि अच्छा बुरा बन सकता है, बुरा अच्छा बन सकता है। So your portfolio must always churn continuously, right. So ऐसे ही बनता है। So I hope you like this video, और आपका कोई डाउट हो तो मेरे को पूछना। Thank you.